सियावर रामचंद्र की जय। श्री रामानंद भगवान की जय। श्री राधे राधे। भक्तों, भक्ति के महान आचार्य श्री देवर्षि नारद जी महाराज ने नारद भक्ति सूत्र में बहुत ही महान महान सूत्रों का वर्णन किया है। सूत्र संख्या अड़तीस में कहते हैं, महत्संगस्तु दुर्लभो अगम्यो अमोघश्च। और लभ्यते तत्कृपयैव, लगातार ऐसे एक एक सूत्र हैं। तस्मिन् तज्जने भेदा भावात तदेव साध्यताम तदेव साध्यताम दुस्संग सर्वथैव त्याज्य। देखो, इसमें विधि और निषेध दोनों का वर्णन किया प्रभु ने। गुरुदेव हैं देवर्षि नारद जी, बोलते हैं दुस्संग से बचो, कुसंग से बचो और सत्संग में रहो। और कहते हैं महत्संगस्तु दुर्लभो अगम्यो अमोघश्च। महापुरुषों का संग दुर्लभ है, अगम्य है और अमोघ है। और वो मिलता कैसे है? लभ्यते तत्कृपयैव, भगवान की कृपा से ही महापुरुषों का संग मिलता है। जो रघुवीर अनुग्रह कीना तो तुम मोहि दरस वाटे दीना। देवर्षि नारद जी महाराज कहते हैं तस्मिन् तज्जने भेदा भावात, जो भगवान का प्रिय भक्त होता है उसमें और भगवान में भेद का अभाव हो जाता है। नारद जी कहते हैं कि तदेव सा तदेव साध्यताम तदेव साध्यताम, अतएव उस महत संग को ही प्राप्त करने की तीव्र अभिलाषा रखो। महत संग अर्थात संतों के संग की साधना करो, सत्संग उनका प्राप्त करो, उनकी सेवा करो और यही साधना जीवन की बनाओ। बिनु सत्संग न काहू पाई। भगवान अपने प्यारे भक्तों का पक्ष लेते हैं। समदर्शी समवर्ती ईश्वर निराकार होते होंगे। हमारे ठाकुर जी तो भक्त का पक्ष लेते हैं। यद्यपि सम नहीं रागन रोषा, गहन पाप पूर्ण गुण दोषा, तदपि करहि सम विषम विहारा, भगत अभगत हृदय अनुसारा।
प्रभु भक्त अभक्त के अनुसार व्यवहार करते हैं, भक्त का पक्ष लेते हैं, और इसीलिए तो भगवान भक्तों के हैं। भक्त भी अपना संपूर्ण जीवन भगवान के लिए समर्पित कर देता है। अपने संपूर्ण अहंकार, स्वार्थ सबसे मुक्त होकर प्रभु के लिए जीता है, प्रभु के लिए मरता है। इसलिए भगवान भी भक्तों का ही सदैव ख्याल करते हैं। आप चाहते हैं कि आप भक्त हो जाएं तो महान भक्तों का संग प्राप्त करें। ये सुलभ जल्दी नहीं होता भक्तों, किंतु यदि आप bhakt charitavali, bhakt charitavali का आश्रय लेंगे तो bhakt charitavali के माध्यम से भक्तों का अर्थात संतों का महान संग प्राप्त होता रहेगा। प्रकट रूप में संत भले न दिखलाई पड़े, किंतु bhakt charitavali के रूप में आपके चिंतन में, आपके श्रवण में अपने आप आते रहेंगे और वो मन में बस जाएंगे। कितना परोपकारी उनका जीवन होता है। संत जैसा परोपकारी कोई नहीं होता है। इसलिए तो ठाकुर जी भी इतना उनको अपना मानते हैं। कल आप श्रवण कर रहे थे, महान भक्त पीपा टोंडे के राजा सूर्य सेन मल को दीक्षा दिए थे। परीक्षा के रूप में कहा था अपनी सारी संपत्ति और सारी रानियों को मुझे दे दो। सब दे दिया राजा ने। बाद में महाराज जी तो वापस कर दिए। क्या करते रानी और संपत्ति उनकी। फिर राजा चरणों में गिर करके बहुत प्रेम से विनती करने लगा, गुरुदेव आपने तो सब वापस कर दिया, कुछ तो लीजिए। तो संत सेवार्थ कुछ धन और एक घोड़ा स्वीकार किया था। और वो चरित्र आप कल श्रवण कर चुके हैं। अब मैं आगे आपको सुना रहा हूं कि जो एक घोड़ा था पीपा भक्त के पास राजा का दिया हुआ, एक दिन उसी घोड़े पर चढ़ करके आश्रम से कुछ दूर एक सरोवर पर स्नान करने के लिए गए थे।
भक्तों, संतों को आसक्ति तो होती नहीं, जब घोड़ा बहुत कीमती था, फिर भी महाराज पीपा तो एक संत थे, घोड़े को कहाँ तक देखते। वो तो सरोवर में स्नान किए, फिर जप ध्यान चिंतन में लग गए, घोड़े की ओर उनकी निगाह ही नहीं थी। और दुष्ट चोरों ने देखा कि ये बाबा तो इतना कीमती घोड़ा रखा है, लेकिन घोड़े की ओर तो देखता भी नहीं है, तो बस अपने आंख बंद किए हुए ध्यान करता है, माला जपता रहता है और प्रभु से बातें करता रहता है। ये घोड़े की ओर देखता नहीं, असावधान असावधान है बिल्कुल, घोड़े की ओर से बिल्कुल असावधान है। बस ये मौका देख करके वो चरते हुए घोड़े को चोर लोग चुरा कर जंगल में ले गए और छिपा करके बांधा है, जंगल में बांधे है। और जब महाराज जी आंख खोले, अर्थात जप ध्यान स्नान आदि के बाद जब जप ध्यान पूजा वो कर चुके, जहाँ घोड़ा बंधा था उधर जब देखे तो महाराज घोड़ा वहीं, बहुत लंबी रस्सी थी कि खूब चरे, तो वहीं चर रहा था घोड़ा। वो ज्यों का त्यों चरता हुआ मिला। और आपको मैंने बताया कि घोड़े को चोर लोग चुरा ले गए थे, और उन्होंने जब देखा है पीपा भक्त ने तो घोड़ा वहीं चरता हुआ मिला, तो उस पर चढ़ करके अपने आश्रम आ गए। और दूसरे दिन चोरों ने जब ये चमत्कार देखा तो भयभीत हो गए कि घोड़ा तो हम लोग के पास है। चोरों ने देखा कि उन्होंने घोड़ा जो चुराया था वो तो उनके पास है, चोरों के पास है, और बिल्कुल ठीक वैसा का वैसा ही घोड़ा पीपा भक्त के पास है। तो चोर डर गए, ये असंभव है, ये कैसे संभव हो गया कि जो घोड़ा हम चुरा लाए बिल्कुल वैसा ही घोड़ा उनके पास कहाँ से आ गया। तो महाराज वो घोड़े को वापस करने लाए। चोरों को यह डर लगा कि कहीं हमारे इस अपराध के कारण हमको कोई भारी दंड न मिल जाए, इसलिए घोड़ा वापस करने के लिए ले आए। और जब घोड़ा ले आए तो पहले का घोड़ा अदृश्य हो गया, अर्थात नहीं दिखाई पड़ा। अपने पापों का वर्णन करके क्षमा प्रार्थना करते हुए वे सब पीपा जी की शरणागत हुए।
और उन्होंने चोरी आदि दुष्कर्मों का परित्याग कर दिया। इस प्रकार पीपा प्रताप से अनेक जीवों का सुधार हुआ, उद्धार हुआ। श्री नाभादास जी महाराज ने कहा है ना पीपा जी की चर्चा में, पीपा प्रताप जग वासना नाहर को उपदेश दियो। पीपा का प्रताप ऐसा था कि जगत के तमाम विषयासक्त लोगों की वासनाएं खत्म कर दिया, भगवान की भक्ति प्रकट कर दिया और नाहर को उपदेश दिया, अर्थात शेर को उपदेश दिया। मैं आपको सुना चुका हूँ कि जंगल का शेर जो मारने के लिए आया था उसको ही एकदम बदल दिया, भक्त बना दिया और उसने आहार त्याग करके अपने जीवन को सभी पापों से प्रायश्चित करके पवित्र बना लिया। उन्होंने बता दिया कि पिछले जन्म में तो राजा था, उससे वो कथा मैं आपको सुना चुका हूँ। चिड़ियों को चुगा डालता था, इस पुण्य से मिला है पीपा भक्तों से। और जो चोंच मारती थी चिड़िया एक संत के सिर पर तो हंसता था, इसलिए वो शेर का पशु शरीर मिला था। तो नाहर को उपदेश दियो, शेर को उपदेश दिया और पीपा प्रताप जग वासना, पीपा के प्रताप से जग की वासना में डूबे हुए लोगों को भी भक्त बना दिया उन्होंने। भक्तों, अब एक ऐसा चरित्र मैं पीपा जी का सुना रहा हूँ जैसे जल्दी सुनने को नहीं मिल सकता है। आज के जमाने में सुनने को जल्दी नहीं मिलेगा। राजा सूर्य सेन जो पीपा जी का शिष्य था, उसके दरबार में एक स्त्री के साथ एक से रंग रूप आकार प्रकार डील डौल वय बोल चाल चलन के दो पुरुष आए। स्त्री एक थी और पुरुष दो आए और दोनों बिल्कुल एक जैसे, बोली भी, कपड़े भी, रंग रूप भी, सब कुछ एक जैसा। और दोनों झगड़ते हुए आए और दोनों ही उस स्त्री को अपने अपनी पत्नी बता रहे थे। अब महाराज, समान रूप होने से बेचारी स्त्री भी परेशान थी कि कौन है मेरा पति। बोली भी, रंग रूप भी, सब कुछ, कपड़ा भी, शरीर भी एक जैसा होने से वो स्त्री भी परेशान थी कि कौन मेरा पति है। अपने वास्तविक पति को पहचानने में असमर्थ हो गई।
तो दोनों पुरुष जो झगड़ते हुए आए और पत्नी रोती हुई आई राजा सूर्य सेन के दरबार में, तो राजा ने एक से पूछा तो उसने कहा कि ये स्त्री मेरी, मैं तो अपनी ससुराल से इसे लेकर आ रहा था। नदी के तट पर इसे बैठा कर मैं स्नान करने लगा। उसी समय कोई बहुरूपिया मेरा रूप धारण करके इसके पास बैठ गया और मेरी स्त्री को अपनी कहने लगा। और दूसरा आदमी भी बिल्कुल यही बयान देता था, बिल्कुल यही कहता था कि इस दूसरे व्यक्ति ने ऐसा किया है और मैं इसका पति हूँ। राजा और मंत्रीगण वास्तविकता को समझने में असमर्थ थे। अतः उन्होंने परम समर्थ सर्वज्ञ अपने गुरुदेव पीपा जी को याद किया और श्री पीपा जी दोनों को देख करके, उनकी बातें सुन करके समझ गए कि इनमें से एक कोई काम रूपधारी प्रेत या पिशाच है जो बन गया है ऐसा मनुष्य जैसा। पीपा जी ने समझ लिया इस बात को, तो उन्होंने उसकी पहचानने की युक्ति की। महाराज राजा तो परेशान था, सूर्यसेन राजा, मंत्री भी, बड़े बड़े विद्वान दरबारी लोग सब हार गए। तो गुरुदेव पीपा ने कहा कि एक बोतल मंगाओ। बोतल मंगवाई गई और फिर गुरुदेव अर्थात पीपा भक्त ने कहा राजा से कि मैं इन लोगों की शक्ति की परीक्षा लेना चाहता हूँ। उन्होंने कहा कि देखो, इस बोतल में दोनों पुरुषों में से जो तीन घंटे रह सके वही इस स्त्री का सच्चा पति माना जाएगा और उसे ही स्त्री मिलेगी, और जो ये नहीं कर पाएगा उसको सजा मिलेगी। इस बोतल के अंदर जो रह सके तीन घंटे वही इसका असली पति होगा और दूसरे वाले को सजा मिलेगी। बोतल के अंदर जो रह जाएगा उसको सजा नहीं मिलेगी, उसको ये स्त्री मिलेगी। महाराज ये सुन करके उसका सच्चा पति तो इस प्रकार की सामर्थ्य के अभाव में रोने लगा। वो बोला ये मैं नहीं कर पाऊंगा।
तो भक्तों, बात ये थी कि उसका वास्तविक पति तो एक मनुष्य था, तो इसलिए उसने कहा कि मैं नहीं कर पाऊंगा, मैं बोतल में कैसे जा पाऊंगा और तीन घंटे बोतल में कैसे रह पाऊंगा। और रोने लगा, कहा मैं असमर्थ हूँ, ये मुझसे नहीं हो पाएगा। परंतु जो दूसरा व्यक्ति था, जो प्रेत था, वो वो कहता था मैं तो सब कुछ कर सकता हूँ, जो भी कहो। और महाराज वो तुरंत ही वायु रूप धारण करके बोतल में घुस गया और दिखलाई पड़ा कि बोतल में छोटा सा हो गया वो तो। पीपा जी ने बोतल की डाट बंद करके मंत्र को से उसको कील दिया और बोतल को नगर के बाहर एक पीपल के नीचे गड़वा दिया। अब विवश होकर के प्रेत रोने लगा और गिड़गिड़ाने लगा तथा अपने उद्धार की प्रार्थना करने लगा। महाराज तब पीपा भक्त ने अपने भजन के बल से उसका उद्धार कर दिया। कितने कृपालु थे कि उस दुष्ट का भी उद्धार किया, उस प्रेत का। और जो सच्चा पति था स्त्री का, उसी सच्चे पति को ही स्त्री दे दी। तो सभी ने प्रभावित होकर के महाराज जी पीपा जी के चरणों में बारंबार नमन किया। राजा, मंत्री, बड़े बड़े विद्वान, दरबारी, पंडित, सब लोगों ने कहा महाराज ये निर्णय हम लोग नहीं कर सकते थे, ये तो आपकी सामर्थ्य की बात थी जो ये संकट दूर किया और आपने सच्चा निर्णय लिया कि स्त्री का पति कौन है। और जिस समय श्री पीपा जी राजा के यहाँ झगड़े का फैसला करने आए थे, उस समय उनके चले आने पर कुटिया पर कई संत जन पधारे। तो संयोगवश कुटी में उस दिन अन्न धन कुछ भी नहीं था। तो संत सेवा के लिए कुछ उधार लाने का विचार करके Sita Sahachari बाजार को गई। देखो भाई, मुझे तो महान चरित्र सुनाना है और सुनने वाले भक्त जो हैं वो तो बड़े पवित्र हृदय के होते हैं, वो तो बड़े आनंद के साथ भक्त भगवंत चरित्र श्रवण करते हैं।
किंतु कुछ लोग ऐसे होते हैं जिनकी श्रद्धा कमजोर होती है। उन्हीं लोगों से मैं बार बार विनती करता हूँ कि आपसे भगवत अपराध न हो जाए। भक्त भगवंत चरित्र के श्रवण करने में अपनी श्रद्धा मत बिगाड़ना। ठाकुर जी और उनके भक्तों के सामर्थ्य को हम लोग जल्दी समझ नहीं सकते हैं। उनकी उदारता, उनकी महानता, उनकी कृपालुता समझ में आनी कठिन है। अब मैं आपको बता रहा था ना कि पीपा जी तो राजा के यहाँ गए थे, उस झगड़े का फैसला करने की वास्तविक पति कौन है। इधर कुटिया जो थी जहाँ Sita Sahachari मैया बैठी हुई थी, वहाँ कुछ संत लोग आए और संतों की सेवा के लिए अन्न धन कुछ भी नहीं था। तो उन्होंने सोचा कि अब महाराज जी पीपा जी तो है नहीं, तो कुछ उधार ले आए। अब उधार सामान, भोजन का, राशन का सामान लेने के लिए बाजार को गई और Sita Sahachari जल्दी बाजार जाती नहीं थी, कुटिया में भजन करती रहती थी। आज मजबूरी में जाना पड़ा क्योंकि संत भूखे कैसे रहे, उन्हें तो भोजन प्रसाद खिलाना है। और मैं आपको बता चुका हूँ, Sita Sahachari बिल्कुल युवती थी, राजा से पंद्रह साल छोटी थी। उन्हें वहां देख करके बाजार में एक दुराचारी बनिया उनको बुला करके पूछा कि कहाँ जा रही हो? तो माता Sita Sahachari ने कहा कि मुझे कुछ संत आए हैं, उनके भोजन के लिए सामान की आवश्यकता है। अब आप देखिए किस प्रकार से ये लोग पतित जीवों का भी कल्याण किए हैं। आप ये मुख्य बात समझ लीजिए। चरित्र श्रवण करने के लिए तो बहुत आपको अपने मन को सही रखना पड़ेगा। मैं यही कहना चाहता हूँ कि ये इन संतों के द्वारा पतितों का भी उद्धार कैसे किया गया वो चरित्र है अटपटा है। जो थोड़ी सी भी श्रद्धा कमजोर होगी तो आप भटक जाओगे और इनको भटका हुआ बताने लग जाओगे आप, जबकि भटके नहीं हुए हैं, भटकों को सुधारने के लिए आए हैं। तो जो वो थोड़ा सा वासना पीड़ित बनिया था, उसने कहा कि यदि रात में मेरे घर आने का वायदा करो तो पूरा सामान मैं आपको दे सकता हूँ, और जाओ संतों की सेवा करो और रात में मेरे घर आओ, मेरे घर रहो रात को। वो सुंदरी Sita Sahachari को देख करके वासना से बुद्धि खराब हो रही थी उसकी।
तो मैया ने सोचा कि संत सेवा कहाँ जल्दी मिलेगी। संत सेवा का महत्व विचार करके जो चीधर भक्त के यहाँ प्रतिज्ञा की थी ना माता, पहले मैं सुना चुका हूँ आपको कि चीधर भक्त की पत्नी ने अपने कीमती लहंगे को बेच दिया संत सेवा के लिए। तो उन्होंने प्रतिज्ञा की थी मन में Sita Sahachari ने कि मैं शरीर को बेच करके संत सेवा करूंगी। और एक बार बाजार में गए भी थे तो वहाँ बहुत पहचानने वाले आ गए थे, मैं आपको सुना चुका हूँ। और आज फिर ऐसा मौका आया कि पीपा जी थे नहीं, और राशन देने के लिए वो शर्त कर रहा है, बनिया शर्त रख रहा है या मैं आपको राशन पूरा दूंगा, किंतु आप वायदा करो कि रात में मेरे घर आओगे। तो महाराज संत सेवा करने की तीव्र भावना, पवित्र भावना, उच्च भावना के कारण Sita Sahachari ने जो मन में पहले प्रतिज्ञा की थी कि मैं शरीर को बेचकर संत सेवा करूंगी, उसी भाव की परीक्षा का समय जानकर उसने, Sita Sahachari ने उसका प्रस्ताव स्वीकार कर लिया और सब सीधा सामान अर्थात राशन लेकर के कुटी पर गई। रसोई बनी है, भोग लगा है, संत जन प्रसाद पा रहे थे। उसी समय पीपा जी पधारे, उन्होंने भी भोजन प्रसाद पाया। उसके बाद पूछा Sita Sahachari से कि आज कुटी में तो कुछ भी नहीं था, फिर इतना भोजन प्रसाद कैसे बन पाया? पी-, पीपा जी ने बहुत ही भाव विभोर होकर प्रेम से पूछा कि इतने संत लोग की सेवा हुई, बहुत अच्छा हुआ, ये भूखे चले जाते तो बड़ा अपराध लगता हमको, और आपने इनका इंतजाम कहाँ से किया, इतना सामान भोजन का कैसे आया, कहाँ से आया? तो Sita Sahachari को कुछ छिपाना तो था नहीं, तो उन्होंने सारी बात बतला दी। महाराज, यदि पीपा भक्त की जगह कोई दूसरा व्यक्ति होता तब तो Sita Sahachari को बहुत उल्टा सीधा बोल सकता था, लेकिन महाराज ये दोनों ही महान भक्त थे, इसलिए Sita Sahachari की सच्ची बात पूरी की पूरी सुनने के बाद उनकी संत सेवा निष्ठा पर अपना तन मन और प्राण मन से न्यौछावर कर दिया राजा पीपा भक्त ने।
और उन्होंने कहा, धन्य है आप। सीधरानी ने अपने कीमती लहंगा को बेच दिया था संत सेवा के लिए। आपने तभी प्रतिज्ञा कर लिया था कि आप शरीर बेच करके सेवा करेंगी संतों की। तो पहले आप सफल नहीं हो पाए, अब वही बात आपके मन में आई है। मैं आपकी संत सेवा निष्ठा पर बलिहार जाता हूँ। मैं आपको प्रणाम करता हूँ आपकी उच्च निष्ठा को। भक्तों, मैं कितनी बार आपसे कहूँ, आप भक्त होंगे तो मुझे कहने की जरूरत ही नहीं है, लेकिन भक्ति में कमी होगी तो आप इसको उल्टा सोचेंगे और कहेंगे ये लोग कैसे हैं कि ये ऐसा करने को तैयार हुए। और Sita Sahachari माता तो वचन दे के आई हैं, अर्थात वायदा करके आई हैं, क्योंकि उस वैश्य ने कहा था कि तुम वायदा करो, तुम रात में मेरे यहाँ आकर रहोगी, तब मैं राशन दूं। तो वायदा कर दिया था, इसीलिए तो संत सेवा के लिए राशन लेके आई थी और भोग बनाया और भगवान को भोग लगा के संतों को भरपेट खिलाया। पीपा भक्त ने भी पाया है और रहस्य की बात जब सुना है तो पीपा भक्त के तो आंखों से प्रेम के आंसू आ रहे हैं कि मुझसे आगे है सेवा में ये। संत सेवा की भावना। अभी मैं शुरू में ही आपको सुना रहा था आज कि नारद जी कहते हैं तदेव साध्यताम तदेव साध्यताम, यही साधना करो कि संतों की सेवा करो, संतों का संग प्राप्त करो। नारद जी महाराज के शब्द हैं तदेव साध्यताम, अर्थात यही साधना करो। और महाराज ये दोनों ही महान पुरुष इसी उच्च कोट की साधना में थे कि संतों की सेवा करनी है। और वो वचन दे करके आई है माता, जो वायदा उसने करवाया था। अब राशन के द्वारा संतों की सेवा हो गई। दिन बीत गया, शाम का समय है। मैं आपसे बार बार यही अनुरोध कर रहा हूं कि अपनी श्रद्धा को मत बिगाड़ना आप। फिर आगे क्या होता है वो घटना तो मैं आपको बाद में सुनाऊंगा। आप ये समझ लीजिए कि इन महान भगवत भक्तों के साथ ठाकुर जी रहते हैं, इनकी कदम कदम पर सहायता करते हैं, संभालते हैं, ये अपने को बलिदान कर देते हैं भक्त भगवंत सेवा में। समर्पण की पराकाष्ठा इनके जीवन में।
इसलिए मैं आपसे प्रार्थना कर रहा हूं कि आगे जो मैं चरित्र सुनाऊंगा उसमें आपको बहुत अधिक अपने हृदय को भक्ति से भरपूर रखना पड़ेगा, तभी आप इस श्रवण का पूरा लाभ उठा पाएंगे। आज इन महान भक्तों को प्रणाम करके, गुरुदेव भगवान श्री रामानंद जी को प्रणाम करके यहीं विराम दे रहा हूँ। श्री राधे राधे, जय श्री राधे राधे। सियावर रामचंद्र की जय, श्री रामानंद भगवान की जय।